हेलो फ्रेंड्स अज अपां एपी दा नेक्स्ट टॉपिक करांगी जो की साथा है एन्ने टर्म ओफ दा एपी ते कुछी एन्ने टर्म होंदी कि अपर इंदे बड़े डिस्कस करांगी तब एक एक जामपल लेने हैं जिवी देख रहें दुसी टू फोर सिक्स एड 238 टर्म ठीक है जी कल अपां डिसकस कीता शी कि जड़ी साड़ा 2 है इसाड़ी की है फस्स्ट टर्म है तो जड़ी नेक्स्ट टरम होएगी जिम्हें कि 4 है एक ही साड़ा सेकंड टरम है जो तो अपर डिफ्रेंस वाइंड कीता शी आपका याजी 4-2 किन आजेगा जी 2 तो होएगा जी common difference बटाज अपने को लो अपने टर्म के में फाइंड करें दिये दिखो कि में कि फोर सड़ा की है कि सेकेंड डर्म में उन्ते को थर्टिय टर्म तक जाना है जब फर्स्ट टर्म निकालने होए ता टू सेकेंड डर्म निकालने होए तक करीद आप एदे विच पोरी होए पर किन हम वरी डर्ट कारता डिफेर्टर तेन वरी वरी वथ फर्टिय टरंम काली है इस स्वास्ते की तरफ तर्म स्टर्म पराविन वरी होए त तुल सेकें और दफाई्सETRI फाइंट करना स्था आपकी अपक डंटी हों दिये के लिए प्लस एन माइनस वांडी यह बनी कि मैं इस एक्जाम्ब्लस तो ही अपका देखने हैं देखने हैं देखो एवान तुसी देख रहे हो एवन टू सी ठीकती एटू क्या मैं बने है एवज टिफरेंस मींस एक वन डंटी के डी बनगी, a n equal to a plus n minus 1 terms ता कोई भी n न टर्म आपप फाइंड करने होगे ता आप इन्हों यूज कर सकने a n साड़ी की है n न टर्म है a साड़ा की है first term है ठीक है जी यह तेक d भी आएगा n minus 1 n नल d a n equal to a plus n minus 1 दिनल की आजेगा d ता d साड़ा की common difference n की यह साड़े को लो number of terms एक example न समयने की कियमें आप इन्हें टर्म फाइंड करी दिये देको जी में अपने को कोशन आजंद है यह पर कोशन आगया की फाइंड करो 10th term ठीक है जी infinite a p अपनों देख रही है जी ठीक है जी 2 साड़ा की यह 1st term है difference की फाइंड करांगे 2nd चो 1st term माइनस करके difference आजेगा n साड़ा की है 10 10th term means a किनना लेना आप 10 ठीक है जी a किनना लेना आप 10 लेना ता a is equal to a plus n minus 1d उन्द फार्मला ता a किनना साड़ा कोल जी 2 है d साड़ा कोल 5 है ते n किनना सी 10 ठीक हो 2 9 दरो आए 10 minus 1 ता साड़ा किनना आजेगा आजेगा आज़ा 47 7 ठीक है यह आप आए कोशन आंदे find कर सकने है next question देखो एक कोशन भी आजएंदा है जो कि important भी है कि how many 2डिजी नंबर्स are divisual by 3 देखो divisual by 3 जीड़ा divisual number हों देने 2डिजी नंबर 2डिजी नंबर देखो 10 तो 2डिजी जीड़ा ज़ी नंबर स्टार जाट जिनने बट अपचा लेना है जड़ा divisual डिजी नंवे 3 नंवे 12 होएगा पहला नंबर मेंस सटी फर्स टर्म केड़ी होगी जी 12 next डिजी ज़ीड़ा होएगा जी 13 नहीं उंदा 14 नहीं फ्रॉर्टी नंदा 15 आज़ी next 18 आगए जी up to option 2 दीज नंबर किते last कतम होंगे ह iPhone 99 99 जो बता है कि 3 multiple डीप लास्ट दीजिका हूं जैक ह double 1999 तब how many students you number 99 जैको एग साधय किन घिववगे हैं ट्वैलम ॥ दीविगी होने दीजिटेको एक चीद उसे या रखने है कि N कदे भी फ्रेक्शन ची नहीं होएगा ठीक है जी? N हर वर इस अड़े को लो नेच्रल नूमबर हो सकता है बट फ्रेक्शनल नहीं होएगा कदे भी तेन अपाँ MC को डिसकस करने है फर्स्ट MC को देखू इन अपी, if D is equal to minus 4, N is equal to 7, A N is equal to 4 तो A फाइंड करने है देखू, simply आपा फार्मूल अप्लाई करांगे A N is equal to A plus N minus 1 D ठीक है जी? A N किन्ना गिमन है साठे को लो? 4 A किन्ना गिमन है? ओपा फाइंड करने A N किन्ना गिमन है साठे को लो? 7, 7 minus 1 D साठे को लो minus 4 ठीक है जी? 4 A plus जो तो अपे अपे अन्नों सोल करांगे तो 6 तो minus 24 तो minus है जी? ओधर जाके plus होजेगा तो A साठे के डाइड आंसर है किन्ना आजेगा 28 तो D अन्ना आजेगा ठीक है जी? ठीक है जी? अपे नेक्स देखने आजे ता लिस्ट ओफ नमबर्स minus 10, minus 6, minus 2 2 इस ता पेंदे जी देखो लिस्ट सड़ू दिती हुए नमबरां जी ठीक है जी? ता अनसर अपे देखने है चेक करने किन्दे जी? AP पुछ रहे कि AP है with the difference ता पहले चेक करने कि AP है या नहीं ठीक है जी? AP चेक करने ता तरीका कि ये difference देखने है आपा कि same है या नहीं तो जो तो मैं minus 6 दे विच्चों minus minus करांगे तो किन्न आजेगा? तो difference किन्न आ रहे है जी? 4 ये नहीं चेक किता 4 ये से difference ता किन्न आ रहे है है हर एक चे 4 तो कि difference सेम है ता साथी AP ता है ठीक है जी? मैं चेक next विगराने है difference है minus 2 सी 3rd तर्म तो minus एक अपने दुरू लगाने है तो minus 2nd तर्म तो minus तो option के लिए आजेगे साथे को लो difference किन्न आ रहे है 4 आ रहे है AP ता है with difference 4 ठीक है जी? next one देखो what is the common difference of AP difference दसने है नहीं दिफरेंस किन्न है देखो इननों बड़ा ये सांथ रीक है अचे उन्हें फार्म ला कीता सी कि AN is equal to A plus N minus 1D तो N दी जगा दसी कि लेके दांगे 18 लेके दांगे ठीक है जी? A सानु नहीं पता कोई गाल नहीं plus N दी जगा दे 18 18 minus 18 minus 1 ठीक है जी? D सानु नहीं पता ठीक है जी? ओमें अपपर करांगे A 14 का निकाल लांगे A plus 14 minus 1 20 दोना नू कंपेर कारदांगे तो साड्यो की आजेगा D आजेगा ठीक है जी? नेक्स कुर्शन देखो जी दा लेमन टरम फ्रूम दा लास्ट टरम ओफ एन एपी देको लास्ट दीगा लगा रहे है कि लास्ट टरम तो असी करना है अजेगा लास्ट टरम फाइंड करना है टीक है लास्ट टरम लास्ट टरम मीनज माइनस 62 एमें अपर सीरिस में नावाँगे ठीक है जी? माइनस 62 आएगा ठीक है तो बहुत दीफरेंस है करना है कि एक इनस आड़े गुल 10 अगर अपा वैसे काल करी तो एक इनस आड़े गुल 10 डिफरेंस के ना बन रहे है 7,4,10 माइनस कीते है माइनस 3 ठीक है जी? अगर असी चेक करना है लास्ट टरम लास्ट टो चेक करना मीनस 62 साड़ा की हो जाएगा जी? फर्स टरम ठीक है जी? अगर अगर असी यह लेफ्ट टो राइट जा रहे है थी? ता असी साट़को डिफरेंस के ना आ रहे है असी माइनस 3 बट होना असी जाना राइट टो लेफ्ट तो साट़को जाएगा नेक्स टरम होईगी यो किन्नी होजाएगी? 59 तो next तो साथे को लाजेगी तो सी plus करांगी 3 तो minus 59 ओमी plus करांगी तो minus 2 56 तो साथे को common difference किना बांजेगा common difference किना बांजेगा 3 common difference 3 आ गया यह तो सी common difference का लिया 3 तो लेमन टरम घटनी है a साथे को किना जी minus 62 a साथे को किना है minus 62 d साथे को किना जी 3 ठीक है जी तो साथे को लोगे जटा a n होएगा a 11 निकालना आपप a 11 देखो क्यों मैं निकालना आपप a 11 आपप फाइंड करना सी ठीक है जी a किना साथे को लो minus 62 प्लस 11 चो बान गए 10 d साथे किना है सी जी 3 तो 30 तो minus 62 तो आंसर किना है साथे को लो minus 60 minus 32 ठीक है जी minus 32 साथे को कि आगे जी प्रित कोशन तुसी कुद ट्राई करना कोई भी डाउट होए तुसी कमेंड करना अगर वीडियो पसान्द आई होए ता जरूर सब्सक्राइब करना लाइक करना शेर करना थोडियो थोडियोो से भी लोडियो